बच्चों के लिए आई पुस्तकों को कबाड़ी में बेचने के मामले में बड़ी कार्रवाई हुई है। हमने आपको पहले ही इस बारे में जानकारी साझा की थी कि किस तरह से जिले के रतनी प्रखंड क्षेत्र के शकूराबाद मध्य विद्यालय के प्रधानाध्यापक द्वारा कबाड़ी में किताब बेचा जा रहा था, जिसकी सूचना स्थानीय लोगों को लगी और फिर अधिकारियों को सूचित किया गया। ग्रामीणों के आक्रोश को देखते हुए अधिकारी भी फौरन जांच के लिए पहुंचे और जांच के दौरान कमरों में भारी मात्रा में किताबें पाई गई। हालांकि अधिकारी कैमरे के सामने कुछ भी बोलने से बचते रहे। इन तस्वीरों को देखिए। कैमरे पर सवाल पूछे जाने पर अधिकारी कैसे बर्ताव कर रहे हैं, जरा देखिए, ध्यान से सुनिए। ये कह रहे हैं, जाने दीजिए ना।
आ, आपने सर क्या देखा?
अब छोड़िए वो सब।
सर आ, आपने सर क्या देखा?
अब छोड़िए वो सब।
सर
अब छोड़िए वो सब।
सर।
ऐसे में लग रहा था कि कहीं इस मामले की लीपापोती ना हो जाए, लेकिन सब कुछ कैमरे में रिकॉर्ड हो चुका था। इस बारे में विभिन्न चैनलों पर खबरें चली, पोर्टल पर, वेबसाइट पर, सभी जगह ये मामला वायरल हो गया, जिसके बाद इस मामले को छुपाना नामुमकिन सा हो गया था। ऐसे में प्राथमिकी दर्ज किए जाने की जानकारी सामने आई है। मिली जानकारी के अनुसार वरीय पदाधिकारी के आदेश पर सरकार द्वारा बच्चों के बीच वितरण किए जाने वाले किताब को प्रधानाध्यापक द्वारा कबाड़ी में बेचने के आरोप में प्राथमिकी दर्ज कराई गई है। जानकारी के अनुसार रतनी फरीदपुर के प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी सर्वजीत ने लिखित आवेदन दिया, जिसके बाद मध्य विद्यालय शकूराबाद के प्रधानाध्यापक उदय कुमार पर प्राथमिकी दर्ज किए जाने की जानकारी सामने आई है। बता दें कि शनिवार को मध्य विद्यालय शकूराबाद के प्रधानाध्यापक द्वारा बिहार सरकार द्वारा विद्यालयों में पठन पाठन के लिए बच्चों के बीच बांटने के लिए भेजी गई किताबों को कबाड़ी में बेचे जाने की तस्वीरें सामने आई थी। ग्रामीणों की जब नजर पड़ी तो हंगामा खड़ा हो गया था। इस दौरान किताबों से लदा एक ठेला कबाड़ वाला लेकर भागने में तो सफल रहा, चूंकि दिन के उजाले में ही प्रधानाध्यापक द्वारा यह कार्रवाई की जा रही थी। ऐसे में ग्रामीण हंगामा करने लगे और दो ठेला पर लदी किताबों को रोक दिया। खबर मिलते ही आनन फानन में प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी सर्वजीत मौके पर पहुंचे, जांच पड़ताल की और वरीय पदाधिकारी को जांच रिपोर्ट भेजा। इसी के आलोक में रविवार को बीईओ के लिखित आवेदन पर प्रधानाध्यापक उदय कुमार पर प्राथमिकी दर्ज कराए जाने की जानकारी मिली है। यहां ये जानकारी भी देनी जरूरी है कि पहले भी 2016 में प्रधानाध्यापक उदय कुमार पर शकूराबाद थाने में तत्कालीन प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी मोहम्मद मोबिन अंसारी द्वारा भी एफआईआर दर्ज कराई गई थी, जिसमें कस्तूरबा आवासीय बालिका विद्यालय में लाखों रुपए के गबन का मामला सामने आया था। इस मामले में पुलिस निरीक्षक सह थानाध्यक्ष दीपक कुमार ने बताया कि प्रधानाचार्य के खिलाफ प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी सर्वजीत के लिखित आवेदन के आलोक में मामला दर्ज कर आगे की कार्रवाई की जा रही है।